इस बातचीत में आज हमारे साथ देश के जाने माने रंगकर्मी श्री रॉबिन कुमार दास साथ में हैं, जिनसे हम रंगमंच के विविध आयामों पर, सिनेमा के विविध आयामों पर एक बातचीत करेंगे। RobinDas जी मूल रूप से उड़ीसा के रहने वाले हैं और राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय में लंबे समय पढ़ने से लेकर पढ़ाने तक बहुत सारे तजुर्बात उनको हासिल हैं। उनके प्रोफाइल में अनेक बड़े-बड़े नाटक जो कि उन्होंने निर्देशित किए और प्रस्तुत किए वो सब, और उनकी पढ़ाई हुई पीढ़ियाँ देश में उनका नाम रोशन कर रही हैं, सिनेमा में, रंगमंच में। हमारे बीच वो आज आए, हम उनसे बातचीत शुरू कर रहे हैं। वे भोपाल में एक कार्यशाला के लिए पधारे हैं मध्य प्रदेश नाट्य विद्यालय की, जिसमें लगातार अभी काम करते हुए उन्होंने एक नाटक तैयार भी किया है, जिसका दो दिन पहले प्रदर्शन हुआ। और ये हमारे लिए संयोग था कि उनका भोपाल आगमन हुआ। हमने उनके लंबे समय की सक्रियता और उनके कार्यों के बारे में जाना है। उनको संगीत नाटक एकेडमी की ओर से प्रतिष्ठित सम्मान भी प्राप्त हुआ है और लगातार स्टेज क्राफ्ट से लेकर सीन, दृश्यों के संयोजन को लेकर उनकी एक विशेषज्ञता जो आ, मानी जाती है, उसके साथ वे लगातार सक्रिय हैं। लगभग मुझे लगता है कि 40 से अधिक वर्षों की सृजन यात्रा आपकी है और इस पूरे अवधि में एक एक पड़ाव जो है लगातार काम करते हुए देश दुनिया में घूमते हुए बहुत सारे अनुभव आपने अर्जित किए, अलग-अलग पीढ़ी के साथ काम किया। आज जो आप जिस पीढ़ी के साथ काम कर रहे हैं, जिनके साथ पहले 25-30 साल पहले काम किया था, सभी तरह के आपने अंतरों को भी जाना होगा और किस तरह की प्रिपरेशन लेकर या स्वप्न लेकर विद्यार्थी रंगमंच के क्षेत्र में आता है और उसके आगे आने वाली दिशा क्या होती है, इन सब का भी आपने एक मनोवैज्ञानिक अध्ययन किया है। आप ही के शिक्षित और दीक्षित किए हुए कलाकार रंगमंच से भी और सिनेमा के भी बहुत अनेक आयामों में अपनी प्रतिभा को सिद्ध कर रहे हैं। तो इस पूरी यात्रा को आप किस रूप में देखते हैं, ये मैं आपसे पहले जानना चाहता हूँ, फिर कुछ खुलते हुए उससे रिलेटेड बातचीत में करूँगा।
अब बस शुरू हो गया मैं तो होते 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 कब चालीस साल बयालीस साल बीत गए, इसका इतना हिसाब कभी मैंने लगाया नहीं है, क्योंकि लगातार व्यस्त रहे। <clears throat> पहले डिज़ाइन के ऊपर सबसे ज़्यादा फोकस था, फिर पाँच साल के अंदर अंदर, तीन चार साल के अंदर अंदर निर्देशना के ऊपर और ज़्यादा ज़ोर से मेहनत किया।
जी।
क्योंकि टीचर था मैं डिज़ाइन का ड्रामा स्कूल में तो इसलिए मुझे डिज़ाइन के ऊपर अपनी सारा ज़ोर तो लगाना ही था, लेकिन टीचर होने के दो, दो साल के अंदर से फिर मैं अपने आप को ट्रेन करने लगा और जिन डायरेक्टरों के साथ मैं डिज़ाइन करता था उनके उनके काम से प्रभावित होना, फ्रिट्ज बेनेविट्स, बीवी कारंथ, इब्राहिम अलकाजी, तो वो मेरे लिए ग्रोथ का फिर से एक नया मौका मुझे मिला।
हाँ मुख्य अलका जी।
तो उसको मैं अस्सी के दशक के प्रारंभ से लेकर 87, 88 तक, आठ साल तक में उस पर जोर दिया। शुरू में रियलिस्टिक नाटकों पे ज़्यादा जोर था, धीरे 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 मैं अपनी भारतीय शैलियों के ऊपर भी काम करने लगा। तो अपने लिए का टास्क मेरा अपना इतना रहा कि हर तीन साल चार साल मेरे रिसर्च, अनुध्यान और उसके बाद एक तरह के शैली में नाटक प्रस्तुति, फिर चार पाँच साल और अनुध्यान, तो उड़िया फोक फॉर्म्स के ऊपर काम करता रहा। तो विभिन्न आयामों में काम करते करते छोटे जगह पर जाकर एक महीना या पैंतालीस दिन का एक रंगकर्म का वर्कशॉप होगा, तो उसका सिलेबस कैसा होगा, उसमें कौन से सब्जेक्ट कितने पढ़ाए जाएंगे, तो इस तरह के भी क्रियाओं में फिर तीन चार साल चला। तो हर बार सबसे ज़्यादा आनंददायी चीज़ ये है कि राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय में जहाँ भारत के कोने कोने से बीस में से कम से कम आठ दस छात्र तो बहुत ही बढ़िया होते थे, तो ऐसे टैलेंटेड लोगों के साथ काम करना, तो एक गहराई तक जा पाने की क्षमता डेवलप कर पाना कि हाँ स्टूडेंट भी टैलेंटेड हैं और हम भी एक गहराई तक ले जाना चाह रहे हैं, तो इस तरह के बहुत सारा काम होता रहा। और कब जो है रिटायरमेंट का टाइम आ गया, हालांकि रिटायरमेंट के बाद भी मैं राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय में play डायरेक्ट करने के लिए और क्लासेस लेने के लिए, और पहले तो मैं छद्म में एक्टिंग पढ़ाता था कि मुझे डायरेक्टली टाइम शेड्यूल में नहीं दिया जा सकता कि अभिनय ट्रेनिंग बाय RobinDas, क्योंकि मैं डिज़ाइन टीचर हूँ, तो इसलिए मुझे वर्कशॉप के नाम पर शुरू करता है कि पंद्रह दिन मैं वर्कशॉप करूँगा, उसके बाद play डायरेक्ट करूँगा। तो वो जो वर्कशॉप है वो बेसिकली Actor और एक्टिंग ट्रेनिंग वर्कशॉप चलता रहा। उसके भी मेथोडोलॉजी को डेवलप करना और उसको अप्लाई करना, फिर उसमें दो साल के अंदर और क्या सुधार कर सकता हूँ। उड़ीसा के जो गुरुओं के साथ मैंने हमारे आ, काम किया, मैंने छऊ के गुरुओं के साथ, पाला गायन के गुरुओं के साथ, जात्रा के प्रवीण अभिनेताओं के साथ, तो उसको अप्लाई करना और उसके अंदर सुधार देखना, तो ऐसे ही कुछ कुछ काम करते करते कब मैं बासठ साल का हो गया और ड्रामा स्कूल की से सेवानिवृत्त हुआ। तो अचानक फिर इसमें पता चला कि अब मैं फिल्मों में भी अभिनय के लिए इनविटेशन मिलता रहा। तो ये बहुत बड़े, बड़ा आशीर्वाद है शिव जी की कि मैं कंटिन्यूसली फिर से एक नया काम, नया चैलेंज मुझे मिला कि एक्टिंग पढ़ाना एक अलग बात है और ख़ुद लेकिन अभिनय करना उसके, उस विद्या के साथ संबंध ना रखें तो नहीं हो पाता है वो। तो वो भी एक नया फ्रेशनेस के साथ मिला। तो मुझे इस तरह से पता ही नहीं चला कि ये कब जो है चार दशक पार हो चुके हैं और मैं काफ़ी बूढ़ा हो चुका हूँ। सेवेंटी के आसपास हूँ अभी, सिक्सटी एट प्लस।
दादा आपके प्रोफ़ाइल में मैंने देखा कि छाऊ का आपने प्रशिक्षण आरंभ में लिया था।
ये थोड़ा सा जो प्रोफ़ाइल आपने देखा है विकिपीडिया में वो बहुत ही भ्रामक है, उसमें मैंने कभी छोड़ा नहीं था कुछ भी। मैंने सीखा लेकिन उसको एज ए डांसर के रूप में नहीं, एक डायरेक्टर के रूप में कि मैं अगर आधुनिक एक्टरों से मैं मूवमेंट ओरिएंटेड नाटक करूँगा तो छऊ के कौन से एलिमेंट्स मैं ले सकता हूँ। छऊ प्रॉपर हम नहीं कर रहे थे ना मैं सीख रहा था, लेकिन हाँ उसकी छऊ की म्यूज़िक, छऊ की अपने प्रस्तुतिकरण के जो अपना ग्राफ है, ड्रामेटिक ग्राफ है, कौन सा छऊ, उड़िया उड़ीसा के जो मयूरभंज छऊ, लेकिन सबसे ज़्यादा गहरे में स्टडी मैंने किया सढ़ेकला छऊ और पुरुलिया छऊ। ये दोनों मुझे इंटरेस्टिंगली एब्स्ट्रैक्ट लगे और सढ़ेकला छऊ के रिदम पैटर्न्स बहुत ही इंटरेस्टिंगली एंटी ग्रेविटेशनल है और पुरुलिया छऊ का तो बाकायदा ग्रेविटेशनल, थैंक यू, ग्रेविटेशनल है। तो इन दोनों से म्यूज़िक से क्या ले सकता हूँ मैं? तो पहले तो अपने आप को एक्सपोजर देना होगा, गुरु क्या सिखा रहा है। तो सात दिन मैंने सीखा, सवेरे से लेकर इवनिंग तक। तो मुझे अच्छा इनका डिवीज़न कैसा है यही समझ में आया। हाउ दे, तो इसको मैं कह नहीं सकता हूँ कि मैंने छऊ डांस करना सीख लिया या मणिपुरी नृत्य सीख लिया, मणिपुरी फाइट मैंने सीख लिया।
हाँ उस उस हाँ उसकी तकनीक और उसकी जो क्रिएटिविटी है थिएटर में उसका कैसे प्रयोग हो सकता है?
आ, हाँ ये ज़रूरी था कि मैं उसको खुद फिजिकली करूँ क्योंकि अगर मैं एक शहरी एक्टर को और जो कि नॉर्थ इंडिया का है और मैं उड़ीसा का एक छऊ या पुरुलिया सढ़ेकला छऊ का मूवमेंट कुछ उसको दे रहा हूँ तो उसको किस रूप में वो ले पाएगा, कितना ले पाएगा। तो इसका सबसे पहला एक्सपेरिमेंटेशन जो मैंने किया था वो था 85 से मैंने स्टडी करना शुरू कर दिया। गुरुओं के पास जाता था, उनके रिहर्सल देखता था, क्लासेस मेरी वो लेते थे। तो लेकिन एट्टी नाइन्टी वन में तब तक मुझे थोड़ा सा कमांड आया, तो मैंने पुरुलिया छऊ और सढ़ेकला छऊ इन दोनों के गुरुओं को बुलाकर एक आधुनिक नाटक बल्कि ये एलिजाबेथन नाटक है डॉक्टर फॉस्टस, उसका हमने एक इंडियन रूपांतरण तैयार किया। तो उसमें कितना हिस्सा कौन सा एलिमेंट वो ले सकता, पैर का मूवमेंट या हाथ का मूवमेंट या rhythm system, how simply he can take it. तो उससे अलग अलग अभिनेता अलग अलग तरीके से उसको लिया। आदिल हुसैन पहले तो कह रहा था कि मुझे इतना विलन कैरेक्टर मुझे अंदर से अच्छा नहीं लग रहा, लेकिन जब उसने पुरुलिया छऊ को मास्टरी किया वो अचानक खुलने भी लग गया। एंड सो वो जितना ले पाया दूसरे एक्टर नहीं, किसी और ने सिर्फ उनका एक पैर चलाने का ढंग था, बस उतना ही लिया। सो हम ये देख रहे थे कि बेसिकली एक आधुनिक संरचना जो कर रहे हैं हम, वो है तो एलिजाबेथन एंड यूरोपियन लाइफ, लेकिन उसको अगर हमने इंडियन एडाप्टेशन किया तो उसका एक नृत्य स्वरूप जो है हमारे एक्टर के अपने बॉडी में ऑलरेडी जो क्वालिटी है और कितना वो उसमें से बरो कर पाता है, इन्हीं के मिश्रण से ही एक नया स्वरूप क्रिएट हो, होता रहा। तो इसी के ऊपर आगे चल के मैंने 2000 में, ये 91 में हुआ था, 2000 में मैंने पूरी तरह से नॉन वर्बल बिना डायलॉग के सरायकेला छऊ, पुरुलिया छऊ और मॉडर्न मूवमेंट इनको मिलाते हुए तीन घंटे का नाटक, पौने तीन घंटे का नाटक तैयार हुआ था। और उसका कोरियोग्राफी और स्क्रिप्ट मैंने ही वर्कआउट किया था। तो उसमें हम लोगों ने ज़्यादा डिटेल में मूवमेंट को यूज़ किया था, बल्कि उनके छऊ के यूनिट्स भी लर्न किया और उसके यूनिट्स को जो जो प्रोग्राम था, जैसे कि रात्रि और चांद उनका एक आइटम है सरायकेला छऊ में, तो उसको हमने किया, लेकिन उसको हमने गांव परिवेश में प्रस्तुत कर दिया ऑलमोस्ट। रात्रि और चांद के नृत्य को जहाँ चल रहा है वहाँ रात को बाकी क्या क्या हो रहा है, औरत अपने पुरुष के खाना वाना तैयार कर रहा, आदमी काम कर रहा, प्रेमी प्रेमिका बीच बीच में ताक रहे, कुत्ता भौंक रहा है उदास होकर क्योंकि वहाँ कुतिया नहीं है। तो इसी तरह का कुछ एक दुनिया क्रिएट होता रहा नॉन वर्बली म्यूजिक के सहित मूवमेंट के ये जो मिश्रण है ये चलता रहा। और उसके आजकल आज तक जो है उस पीरियड में जब टू थाउजेंड में किया गया था, कलाकार, पत्रकार, साहित्यकार, प्रोफेसर्स, पेंटर्स, इन लोगों ने अच्छा रेस्पॉन्स दिया, लेकिन बाकी कॉमन ऑडियंस कह रही थी कि ये क्या है क्या है। लेकिन उसी नाटक को जब हम आज के समय पे दिखा रहे हैं इधर उधर वर्कशॉप में, तो लोग भरपूर उसको समझ पा रहे हैं और मज़ा भी ले पा रहे हैं कि ये किधर को किधर को इसकी गति है। तो इसी तरह से एक ट्रेडिशनल फॉर्मेट को अलग अलग रूप में लिया गया है, लेकिन हमें थिएटर में उसका एक सिंप्लीफाइड नेचर क्या है जितना हम ला, ला सकें, क्योंकि इंडिया का जो आदमी पुराना हमारे पास ग्रामर है, वो ग्रामर को मैं मॉडर्न टाइम में यूज़ कर पाऊँ तो मैं सशक्त हो जाऊँगा। जैसे कि एक play यूरोपियन play है, एलिजाबेथन play है, क्रिस्टोफर मार्लो का लिखा हुआ।
जी। जी।
उसको तीन आर्मी चाहिए, एक आर्मी इधर से आ रहा है, फिर एक आर्मी इधर से आ रहे हैं, एक आर्मी इधर से आ रहे हैं। तो इसको हम कैसे करेंगे, ये हिस्टोरिकल रियलिज्म कितने लोग लाऊंगा मैं? तो मैंने सिर्फ सात सात लोग रखे और वो आइडिया आया कि अगर मैं इसको डांस में किसी तरह से कन्वर्ट कर सकूं तो एक कुड़ियाट्टम डांसर को हमने बुलाया, डांस गुरुओं को। उनको हमने कहा कि बिल्कुल इनको कुड़ियाट्टम डांस नहीं कराना है, लेकिन कितना सिंप्लीफाइड ढंग से आप इन बच्चों से उसका एक मूवमेंट वर्कआउट करा सकते हो। एक वॉर, दो आर्मी लड़ रहे हैं। तो इस तरह की चीज़ें सुनते हुए उन्होंने बहुत अपना बढ़िया दिमाग लगाया, वो कैसे कैसे इस तरह से वॉर, तो सिर्फ वॉर सीन को नहीं बल्कि उसमें जो हमारे हीरोइन थी उसकी जो प्रतिहिंसा के समय पे उन्होंने कहा कि यहाँ सुपर्णखा प्रतिहिंसा के लिए जिस तरह से डिसाइड किया था वो वाला मूवमेंट हम यहाँ दे सकते हैं, और वो करके देखा मैंने कहा हाँ ये तो ठीक आ रहा है। तो इसी तरह से ये जो कंटेम्प्रेरी ट्रेडिशनल फॉर्मेट को हम इसलिए मैं यूज़ करना चाहता हूँ कि ये सडनली मुझे मुहावरा जनित फ़ायदा दे देता है। कई सारे असंभव चीज़ों को स्टेज पे अदरवाइज सो कॉल्ड रियलिस्टिक ढंग से, वास्तविकवादी नाटक के ढंग से अगर करेंगे तो उसमें जो ज़रूरत पड़ती है उससे बहुत ही बेहतर और अलग किस्म की इसमें हम सिंपली और पोइटिकली भी कर सकते हैं। तो इसलिए ट्रेडिशन के साथ मेरा बेसिकली यही एक मकसद रहा है कि how it will empower me to put up difficult sequences. ये सब शुरू होता है आ, मेरे फर्स्ट ईयर ड्रामा स्कूल में घुसते ही। एक तरफ तो हम सब लोग तैयार थे जो यूरोप के विज्ञान है नाट्य कला का, रियलिस्टिक नाटक और प्रोसीनियम थिएटर, उसके साथ साथ हम लोगों को तीन महीने का शिवराम कारंत नाम के एक पोएट भी हैं, नॉवेलिस्ट भी हैं कर्नाटक के, और वो थिएटर डायरेक्टर भी हैं। तो उन्होंने यक्षगान के ऊपर सालों साल अपने शोध किया, खुद भी डांस करते हैं, डांसर थे, और उन्होंने आकर तीन महीना हमको सिखाया। तो उस तीन महीने के दौरान कैसे हम एक फॉर्म को स्टडी करते हैं, एनालाइज करते हैं, उसका म्यूजिक सिस्टम क्या है, उसके स्टेज के मुहावरे क्या हैं, किस किस तरह से स्टेज के कन्वेंशंस क्या हैं, उसका नृत्य मूवमेंट के लिए कौन से कौन से स्टेप्स उनका हैं। तो हम लोगों को बाकायदा मॉर्निंग में सारे यक्षगान स्टेप्स हमको सिखाया जाता था, तीनों महीना हर कोई सीखता था। उसके बाद कास्टिंग हो जाता है। तो वो एक विज्ञान मुझे वी वी कारंत भी उसमें म्यूजिक कर रहे थे और वो उसमें असिस्टेंट सह निर्देशक थे शिवराम कारंत जी का। तो वो हमको एक दृष्टि देता है कि कैसे कोई भी फॉर्म हो, मेरा उड़ीसा का जो अपने शैली है मैं उसको जाकर देखूं। सेंट्रल उड़ीसा मेरे लिए इतना क्लोज नहीं था। मैं नॉर्थ ईस्ट उड़ीसा में हूँ जो कि झारखंड के पास पड़ता है और मिदनापुर डिस्ट्रिक्ट के पास पड़ता है, इसलिए उड़ीसी डांस या सेंट्रल उड़ीसा के जो फॉर्म्स हैं वो मेरे इतने नज़दीक नहीं थे।
हाँ। हम्म।
मैंने इसीलिए चुना कि मैं पाला गायन, और जो कि एक म्यूज़िकल नैरेटिव फॉर्म है, ड्रामेटिक नैरेटिव फॉर्म है, कुछ कुछ उसको पंडवानी से आप एक पैरेलल ढूंढ सकते हैं, लेकिन ज़्यादा मामले में वो साहित्य पे नाइन्थ सेंचुरी से लेकर अलग अलग पोइट्री के जो युग रहे उस पोइट्री के ऊपर आधारित है ये। और बेसिकली जटिल और कठिन उड़िया को सिंप्लीफाइड ढंग से समझाना इस कला का मेन काम रहा।
हम्म। अच्छा।
गायकी के साथ साथ ड्रामाटाइजेशन भी चलता है, लेकिन बीच बीच में जो सिंगर है वो एक्सप्लेन भी करता है उसको सिंपल फॉर कॉमन पीपल।
हम्म।
तो वो एक इंटरेस्टिंग फॉर्म है। तो मैंने अलग अलग पहले छऊ के ऊपर मैंने अनुध्यान किया, उसके दो तीन साल के बाद धीरे से फिर मैंने म्यूज़िकल नाटकों के प्रति मैंने अपना रुख बढ़ाया।
हम्म।
तो ब्रेख्त के कई सारे नाटक हैं जिनको कि हम अडॉप्ट कर रहे हैं भारतीय परिवेश में, और उसमें फिर मैं ये जो ट्रेडिशनल फॉर्म्स हैं परागायन का कितना मैं इस्तेमाल कर सकता हूँ, क्या उड़ीसा यात्रा, उड़िया यात्रा का जो एग्जैजरेशन है क्या मैं ब्रेख्त के play में यूज़ कर सकता हूँ, क्या इसमें एलिनेशन का एक पैटर्न अपने आप में आएगा। तो इस तरह के कई सारे चीज़ों के बारे में एक अनुध्यान करने के लिए मैं सालों साल मेरा एक डेवलपमेंट रहा। एक तरफ बाकायदा American theatre and European theatre, इसको बहुत अच्छी तरह से हमारे पास लाइब्रेरी में इतने इंटरेस्टिंग किताबें मिली हैं जो कि पूरा रिकॉर्ड के साथ, फोटोग्राफ्स के साथ यूरोप के advance theatre movements, commercial theatres और अमेरिका के भी जो थिएटर मूवमेंट रहा, स्पेशली फोर्टीज़ से लेकर सेवेंटीज़ तक के जो गति रहे, उसको जितना लिया मैंने उतना ही गहराई से Indian folk forms, tribal forms, ये जो मैं उड़ीसा में जाता था सिर्फ छऊ नहीं, साथ साथ में मैं ट्राइबल कल्चर, ट्राइबल लाइफ, उनके म्यूज़िक सिस्टम्स, उनके रिचुअल्स, इन सब चीज़ों के ऊपर भी मैं लगातार काम करता रहा। तो ये बस गवेषणारत रहना, समय कहीं कब ख़त्म हो जाता है पता नहीं चलता है। तो we can come to the next question related to this.
अच्छा, जिस समय आपने एक इस काम में एक विशेषज्ञता की ओर बढ़ना शुरू किया, आपका जो <clears throat> ड्रामा स्कूल में जो प्रवेश हुआ वो तो स्टेज क्राफ्ट के विद्यार्थी के नाते ही हुआ, एक्टर के नाते?
नहीं, हाँ,
लेकिन आपने फिर
ये मैंने सिर्फ सर्वाइव करने के लिए कि दिल्ली में कोई तब जितने हमारे सीनियर पास कर चुके थे, कोई एक्टर या direction में जो कोर्स करता था वो वहाँ पैसा कमा नहीं सकता था, उसको घर से लेना पड़ता। और मेरे स्थिति ऐसी थी कि सात भाई बहनों का जो परिवार है और तभी तभी पिताजी भी रिटायर हो चुके हैं, सिर्फ एक बड़े भाई पैसा कमा रहे थे। तो उतने में मेरे को सस्टेन करने के लिए यहाँ मैं क्या करूँगा, तो मैं, हमारा समय पे क्या होता था, डेढ़ साल जनरल कोर्स होता था।
हम्म,
डेढ़ साल के बाद लड़का तय करता है कि मैं एक्टिंग में स्पेशलाइज करूँ या मैं डिज़ाइन में करूँ या मैं direction में करूँ।
हम्म,
उस समय <clears throat> मुझे बार बार कहा जा रहा था कि direction लीजिए, नहीं एक्टिंग लीजिए। मैंने कहा कि मैं direction लेना चाह रहा हूँ। तो उस समय क्या हुआ था, जो मॉडर्न इंडियन ड्रामा और क्लासिकल इंडियन ड्रामा, उस क्लास में मैं जाता नहीं था। तो उन टीचरों ने मुझे इतने कम नंबर दिए थे, तो मुझे कहा गया तेरे नंबर दो लिटरेचर सब्जेक्ट नंबर खराब है। वेस्टर्न ड्रामा मेरे सेवेंटी फाइव परसेंट मेरे नंबर, लेकिन इन दोनों में मेरे को थर्टी फाइव में रख दे, दे दिया गया था क्योंकि मैं इनके क्लासेस नहीं जाता था। तो फिर मैंने ज़िद से एक तरह से गुस्सा आया था उस समय, उसी मीटिंग का मुझे याद है।
हम्म,
तो मैंने कहा कि मैं स्टेज क्राफ्ट लूँगा। अलकाई साहब नाराज़ हो गए, कहा I can not talk to him, आप लोग तय करिए। उन्होंने कहा टेक एक्टिंग, actors डायरेक्ट भी करते हैं। लेकिन तब मुझे समझ में आ गया था कि मुझे सर्वाइव करना है दिल्ली में। वो चॉइस लिया मैंने और उस पर मैं अच्छा था। एक्चुअली मेरे बचपन से भी मुझे ये एक्चुअली एक चीज़ है, बात बहुत डेरोगेटरी है जब कहते हैं स्टेज क्राफ्ट, बैक स्टेज। जो मैंने किया वो सीनिक डिज़ाइन, जो अवार्ड भी मुझे मिला है वो सीनिक डिज़ाइन में है।
हम्म,
सो वो एक कलाकारिता है, वो सिर्फ एक टेक्नीशियन नहीं है जो पीछे खड़े खड़े कुछ लाइटें बांध रहा है या खड़े खड़े कुछ दो चार फ्लैट खड़ा कर रहा है। He is a visualiser, he has to be a visualiser. तो मेरे बचपन से ऑलरेडी मेरे अभिनय, साहित्य के प्रति रुचि, उसके साथ साथ चित्रविद्या मेरे छुटपन से था।
हाँ।
तो मैं खूब सारा कैरिकेचर बनाता था कॉलेज के ब्लैक बोर्ड में, तो <clears throat> लेकिन पोर्ट्रेट भी अच्छा बनाता था, लेकिन मेरे पास कोई एजुकेटर नहीं थे कि मैं जान सकूं कि पेंटिंग दुनिया कितना है। ड्रामा स्कूल में जब आया मैं, तब मुझे वो लाइब्रेरी और सब देखकर लगा कि मैं यहाँ साथ साथ में ड्राइंग भी सीख सकता हूँ, डेवलप कर सकता हूँ। एक अजीब पैशन था, नशा था ड्राइंग बनाना। तो मैं खाली समय मिलते ही मैं इस काम में लग गया था। तो तब तो देखा मुझे टीचरों से भी मुझे रेस्पॉन्स मिला, हल्का हिसाब से भी रेस्पॉन्स मिला कि लिटरेचर क्लास में मैं अच्छा कर रहा हूँ। और मैं बाकी क्लासमेट भी सोचते थे कि इसको direction मिलेगा।
तो वो एक मेजर डिसीजन लेने के बाद एक और संयोग भी आया कि मैं ठीक ड्रामा स्कूल पास कर चुका हूँ और थर्ड ईयर में पास करते ही मुझे आ, कोई पाँच छः महीने के अंदर हबीब जी के साथ मैंने एक डिज़ाइन किया कि हबीब तनवीर के साथ डिज़ाइन कर रहा है, ये लड़का भी पास किया हुआ।
हम्म। हाँ।
फिर उसके दो महीने के बाद आलकाई साहब के play में मैंने डिज़ाइन किया। तो that was the time when suddenly I became quite accepted, popular कि ये डिज़ाइन में बहुत अच्छा है। तब तभी तभी क्या हुआ था कि अपॉइंटमेंट के लिए पाँच छः पोस्ट ड्रामा स्कूल में निकाल दिए गए।
बड़े बड़े थिएटर
तो दिल्ली में टिकने के लिए, लाइब्रेरी का फ़ायदा उठाने के लिए इससे ज़्यादा बेहतर मौका मेरे लिए नहीं था। मैंने भी अप्लाई कर दिया। अप्लाई करने के बाद जब मुझे मिल गया तो मैं सीरियस हुआ इस बारे में कि लाइफ में मुझे अभी करना क्या है। वो मेरे लिए रास्ता खोला, मैंने ग्रुप बनाया, जॉब किया। उस जॉब को जस्टिफाई करने के लिए जितना पढ़ना है, जितना मेहनत करना वो किया, लेकिन साथ साथ में अपना एक थिएटर ग्रुप खोलकर उसमें सबसे पहले एक्सपेरिमेंट अपने शरीर पे किया। मूवमेंट ओरिएंटेड काम, और उस समय ग्रोटोस्की मूवमेंट कुछ एक फैशन के तौर पे आ गया था, तो मैंने वो सब चीज़ें ऑलरेडी अपने ऊपर अप्लाई करना शुरू किया। क्योंकि हमें यक्षगान के मूवमेंट सिखाए गए थे तीन महीना, तो उससे जो मेरा डेवलपमेंट था। फिर सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में मणिपुरी सोर्ड फाइट थांगटा, उसका एक सिंप्लीफाइड वर्जन मैं लगातार करता रहा और अच्छे स्पीड तक मैं करता रहा।
हम्म।
सो बॉडीली मैं तैयार था, छऊ को भी टेक इन कर सकता था मैं। और तभी तभी ये मेरे अभिनय और direction और डिज़ाइन, ये तीनों काम को मैं वहाँ ड्रामा स्कूल में नौकरी करते समय धीरे से अपने एक लेबोरेटरी की तरह अपना एक ग्रुप और ड्रामा स्कूल में पढ़ाओ, अपने ग्रुप में एक्सपेरिमेंट करो, और इसी तरह से वो धीरे धीरे चलता रहा कम से कम सात आठ साल।
हम्म। हम्म।
उसके बाद धीरे से वही एक्सपेरिमेंट करने का काम और प्रयोग करने का काम ड्रामा स्कूल के स्टूडेंट्स के लिए ही मुझे बार बार इनवाइट किया गया। तो अपने ग्रुप एक्टिविटी थोड़ा मेरा कम हुआ और इधर ज़्यादा अपने आप को मैंने वहाँ डाला।
अच्छा, सीनिक डिज़ाइन वाला जो पक्ष है, इसको करते हुए, इसमें दक्षता हासिल करते हुए क्या एक सीनिक डिजाइनर निर्देशक के काम को भी आसान करता है क्या?
देखिए, एक डिज़ाइनर जो है डेफिनेटली निर्देशक काम को आसान करता है या कई बार निर्देशक के काम को कॉम्प्लिकेट करता है। अगर निर्देशक अलग तरह के कुछ चाह रहे हैं, डिज़ाइनर के जो उद्देश्य है उसको अगर नहीं समझ रहे हैं, तो जैसे करण जी के साथ मैंने डिज़ाइन करना है तो मुझे पता है कि करण जी ट्रीटमेंट कैसे करेंगे, स्पेस में वो एक्टरों को किस तरह से नॉर्मली विभाजित करते हैं, ट्रीट करते हैं।
हाँ। हम्म। हाँ।
बेनिफिट्स अगर कर रहे हैं वो उनके ब्लॉकिंग किस तरह से करते हैं, कार्य व्यवहार एक्टर को कैसे देते हैं, इसके बारे में आइडिया होकर तो डायरेक्टर के हिसाब से ही डिज़ाइनर को सॉल्यूशन देना चाहिए। लेकिन साथ साथ में यस कि इसके इतने सारे सीन चेंज कैसे करेंगे, तो वर्णमन कारण जी जब कर रहे हैं, इसके सीन चेंज कैसे करेंगे?
हम्म।
तो मैंने उनको एक सिंपल कहा कि सीन चेंज के बारे में बिल्कुल मत सोचिए, मैंने ऐसा कोई चीज़ नहीं बनाया जो एक ही लोकेशन को प्रेजेंट करता हो। आप अगर कंपोजिशन स्टेज में कर दोगे तो अपने आप में वो लोकेशन प्रोवोक होगा। तो इस तरह से कारण जी के लिए करना और अलकाई साहब के लिए करना, जाग उठा रायगढ़ अलकाई साहब ने डायरेक्ट किया था, और तो मुझे पता है कि उनके मूवमेंट और ब्लॉकिंग, सीढ़ी अगर हो तो कैसे वो यूज़ करेंगे, ब्लॉक्स और लेवल्स अगर हैं तो कैसे यूज़ करेंगे। तो एक तरह से दोनों का क्रिएटिव साझेदारी है, दोनों में सिनर्जी होना चाहिए। इसीलिए सबसे अच्छा काम मेरा अंधेर नगरी चौपट राजा, वर्णम वन, स्कंदगुप्त, ये तीनों कारण जी के साथ हुआ है। और तीनों में मैंने set, costume, property, special property, इन तीनों का आपसी अंतर्संबंध पोइटिकली कैसा रहेगा, ये काम होता है सीनिक डिजाइनर का। तो मैंने इसीलिए लगातार जितने सारा काम कारण जी के साथ किया कि सिर्फ मैं उनका सेट बनाऊंगा ऐसा नहीं, मैंने प्रॉपर्टी और कॉस्ट्यूम, ताकि कलर स्कीम सेट का, कॉस्ट्यूम्स का, स्पेशल प्रॉप जा रहा है उसकी ड्रामेटिक महत्व, तो इन सबको एक पोइटिक धार दे सके, ये है सीनिक डिजाइनर का काम। लेकिन साथ साथ में सीनिक डिजाइनर ऐसा एटमॉस्फेयर क्रिएट करेगा जो एक्टर को भी हेल्प करता है, एक्टर को प्रोवोक करता है उस मूड में पहुंचने के लिए। एक एटमॉस्फेयर उसको मिलते ही जो play का सिचुएशन है उसके अंदर एक ट्रूथफुलनेस आना शुरू होता है। So a good designer always would create a space जिससे कि actor according to the scene उसके अंदर मूड मिल जाए कि महेंद्र नाथ आषाढ़ के एक दिन में कहाँ बैठा हुआ है, उसका कॉर्नर का कहाँ है, उसको कितने दूरी पर उसके न्यूज़पेपर है, कितने दूरी पर उसका फाइल है, उसमें किस तरह का एक्टिविटी चलेगा। ये अगर सही अरेंजमेंट हुआ तो महेंद्र नाथ करने वाले को इतना बढ़िया फ्लो मिलना लगेगा कि वो एफर्टलेस परफॉर्मेंस लगेगा। सो डिजाइनर के मल्टीपल काम होता है एक एक play में, एक्टर के लिए भी, दर्शक के लिए भी, डायरेक्टर के लिए भी, तीनों।
अच्छा, उससे रिलेटेड जो और आयाम कौन से हैं जो एक सीन को परिपक्व बनाते हैं, आपको क्या लगता है?
नहीं, मैं सवाल ठीक से नहीं समझा।
जैसे अब आप एक दृश्य के संयोजन में या उसको परफेक्ट करते हैं, अप्रूव करते हैं, तो दृश्य में एक तो यह है कि खाली स्टेज है, फिर स्टेज के बाद स्टेज पे पात्र है, तो इन सब में जो और भी आयाम है जैसे कॉस्ट्यूम है या अन्य प्रॉपर्टी है, वहाँ भी आप अपने कुछ सुझाव देते होंगे।
बेसिकली जैसे मैंने कहा कि अभी तक मैंने जितने प्लेस किए हैं उसमें सेट डिज़ाइन और कॉस्ट्यूम डिज़ाइन मैं ही करता हूँ।
हाँ, कॉस्ट्यूम भी आप करते हैं, हाँ, तो फिर तो
मैं उसको छोड़ नहीं पाता हूँ क्योंकि वो मैं दिमाग में जो हिसाब चल रहा होता है, नॉर्मली कोई ना कोई एक स्टूडेंट या डिजाइनर होते हैं मेरे साथ, लेकिन उनको लेकर मार्केट जाना, मार्केट से खरीदना कपड़े मैं ही चुनता था। अभी लास्ट प्रोडक्शन तक भी यही करता रहा हूँ, मैं छोड़ नहीं पाता हूँ। एज ए डायरेक्टर उन आपस में एक्चुअली क्या है ना, सेट, कॉस्ट्यूम, लाइट, एक्टर, सारे लोग एक ही बात नहीं कहें, वो परिपूरक बन के तभी जाकर संपूर्ण संप्रेषण जो उस सीन में है, जो उसका एक्सप्लेनेशन भी है, वो तभी आएगा जब परिपूरक बनकर ये सारे एलिमेंट एक दूसरे के साथ मिल जाए। तो इसलिए हम लोग एक सबसे बड़ा ध्यान में रखता हूँ जब सीन कर रहा होता हूँ कि ये सारे एलिमेंट आपस में ऐसे मिले जैसे कि एक ऑर्गेनिक मिश्रण हो रहा हो।
सही कह
हाँ, वो ऐसे नहीं कि आपस में ये जोड़ दिया, लाइट भी जोड़ दिया, ये कर दिया, ये ले आए, सब आपस में रख दिया।
हाँ
जैसे कि ईंट का चूरा, किरोसिन, पानी और ऐसी चीज़ें डाल दो तो वो आपस में मिलेंगे नहीं रहेंगे। लेकिन अब चीनी, नींबू पानी वो डालो पानी में तो वो आपस में मिल जाते हैं और वो शरबत बन जाता है। तो इस तरह से ये जो पांच एलिमेंट्स हैं ये आपस में कैसे मिल रहे हैं उसी से भी तय हो जाता है शैली अपने आप में। तो ये थोड़ा सा अदृश्य चीज़ें हैं, देखा नहीं जाता इमीडिएटली। सीन के अंदर से कौन सा धारा धागा निकल रहा है जो कि पोइटिकली रिलेट कर पा रहा है एक शैली की तरफ। वरना तो सारे लोग अपने कॉमेडी के नाम पर जो है एक भ्रामक बंदरगिरी करना और रियलिस्टिक ना, नाटक के नाम पर बिल्कुल एक भ्रामक मनगढ़ंत सुपरफिशियल रियलिज्म करना, ये मोस्टली मुझे दिखाई देता है। तो इसलिए मेरे एक नीड भी बन गई थी कि मैं वेस्टर्न रियलिज्म को बहुत केयरफुली अंडरस्टैंड करूं। और फिर भी हमारे भारतीय पद्धति और टीचिंग पद्धति भी, नृत्य और म्यूज़िक के जो अंतर संबंध है उनको भी, ये सब मिला के अपने ही एक रंग शैली धीरे धीरे मेरा निकलता रहा। भले ही मैं म्यूज़िकल भी, फार्सिकल भी, रियलिस्टिक भी और मूवमेंट ओरिएंटेड भी, ऐसा नहीं कि मिश्रण करता रहा, अलग अलग समय पे मैं एक एक शैली के ऊपर जोर दिया, तीन तीन चार चार साल। सो इस तरह से धीरे से उसको एक शेड्यूल में डालकर काम किया जाता है।
आप दादा किन अपनी विधा में काम करने वाले और कौन से रंगकर्मियों के काम से प्रभावित रहे हैं, हिंदुस्तान के भी और बाहर के भी?
बाहर के तो जो है मुझे थ्योरेटिशियंस के हिसाब से पीटर ब्रूक और रिचर्ड शेखनर और उसी पीरियड के बाकी लोग भी सबसे ज़्यादा प्रभावित कर रहे हैं। मैं उनको स्टडी भी करता रहा, वो मेरे एक तरह से गुरु ही हैं, बिना देखे दूर से ही वो गुरु हैं। भारतीय सिस्टम में जैसे कि मैंने कहा कि कारंत जी, वी वी कारंत, इब्राहिम अलकाजी और जितेश बंदोपाध्याय बंगाल के, और अपने
हाँ।
महाराष्ट्र के सारे लोग जितने जब्बार पटेल से लेकर that lady I am forgetting her name तो ये सब काफ़ी प्रभावित रहे हैं जिन्होंने सेवेंटीज़ एटीज़ तक काफ़ी एक्टिव रहे बंगाल में और इधर महाराष्ट्र में।
अच्छा एक बात हमेशा ये कहने में आती है कि थिएटर का प्रशिक्षण लेके लोग सीधे फ़िल्मों में चले जाते हैं। तो <clears throat> ये लगभग 99 परसेंट तो सही है। कहते कि लोग कहते हैं कि केवल नसीर ऐसे हैं जो अभी भी थिएटर कर रहे हैं, लेकिन जो भी और भी जीनियस लोग चले गए वो सब।
ऐसा है कि नसीर अभी तक थिएटर कर रहे हैं क्योंकि उनके पास पैसा है और उन्होंने अपने शर्त में थिएटर को बाँध रखा है कि मुझे सूट करने वाला टाइप का थिएटर मैं करूँगा, रियलिस्टिक थिएटर, जिसमें मैं और मेरी बीवी और एक दो जने बच्चे काम करेंगे। सो इसको तो मैं आ, आ, उतने आदर्शवादी था कि इस समय भारत में किस तरह का थिएटर डिमांड कर रहा है, इसकी तलाश है क्या?
हाँ।
ये नहीं है, उनमें ये तलाश नहीं है। उन्होंने जो किया it is a theatre of suitability. But anyway फिर भी मैं ये बताइए, एक जवान लड़का जब ड्रामा स्कूल नाम की चीज़ बनी, हम सब तैयार हुए कि हमको ट्रेनिंग लेंगे, उसके बाद प्रोफेशनल बन जाएँगे, उसके बाद पैसा कमाएँगे। तो थिएटर कहाँ है जहाँ से पैसा कमाएँगे? वो थिएटर के नाम पर झोली झोला लगा के चालीस साल तक बैठा रहेगा, शादी भी ठीक से नहीं कर पाएगा।
थिएटर पे
आदर्शवादिता हम उनको ऐसा सिखा दें कि जा तू थिएटर कर, कैसे? तो हम ये सवाल पूछने से पहले खुद देखें कि हमने भारत सरकार ने एक्चुअली एक्टरों को जो प्रोफेशनली ट्रेंड होकर निकल आ रहे हैं, कुल मिला के सिर्फ 25 लोग हैं ड्रामा स्कूल से जो निकल रहे हैं, बीएनए से कुछ और निकल रहे हैं, इधर से कुछ निकल रहे हैं, इतनों के लिए एम्प्लॉयमेंट है क्या?
नहीं है।
भारत में जो रेपर्टरी कंपनी के नाम पर सरकारी अनुदान में कितने, मेरे ख्याल में 2000 से ज़्यादा रेपर्टरी ग्रांट मेरे ख्याल में मिल रही है, मुझे तो टोटल हिसाब पता नहीं है, बट एटलीस्ट पूरे कंट्री में 2000 से ज़्यादा आपके रेपर्टरी कंपनी है। But which one is actually active, which one is actually doing some research oriented work या ग्रोथ ओरिएंटेड वर्क? तो इसलिए अब बेचारा एक्टर को हम दोष देते हैं कि सिनेमा को माध्यम, तो नसीर ने वही तो किया। ड्रामा स्कूल से निकलने के बाद पुणे इंस्टीट्यूट भी गए वो पढ़ने के लिए, सिर्फ इसलिए क्योंकि उससे उनको अपने फिल्म लाइन में ही कैरियर मिलेगा। सो मुझे सर्वाइव के लिए अगर कोई कुछ कर रहा है तो उसको हम दोषी ना माने, क्योंकि कहीं तो एक्टर रह रहा है ना वो, कहीं तो वो एक्टर रह पा रहा है, वरना ज़्यादातर लोग तो फिर अल्टीमेटली थिएटर को छोड़ ही देते हैं।
जी।
कोई रेडियो में बन गया, कोई टेलीविज़न में जाकर प्रोड्यूसर बन गया, और या तो कोई नौकरी कर लिए, साल भर में कहीं का कुछ थोड़ा बहुत प्रोडक्शन कर लिए, उसको मैं थिएटर करना कहूँगा नहीं, क्योंकि उसमें आपका रिसर्च नहीं है, उसमें आप एक्चुअली डेडिकेटेड नहीं है, सिर्फ एक खाना पूर्ति शायद कर रहे हैं, या फिर जो डेडिकेटेड होगा वो खुद जानता है दाल चावल के लिए परेशान होता रहेगा, शादी भी टाइम पे कर ही नहीं पाएगा, बच्चे बच्चे अगर हो गए तो उसको फिर तो अजीब समय पे अपने लाइफ में जाकर पैंतालीस साल की उम्र में अचानक सोचेगा कि मैं किधर जाऊँ, कहाँ से करूँ। सो इससे तो बेहतर है कि टेलीविज़न में जाकर ये लोग काम कर रहे हैं। लेकिन ये भी है, देख जरा आंकड़े भी लेने की ज़रूरत है। बिहार के जो एनएसडी से पास किए हुए छात्र हैं, बड़े थिएटर है पिछले पाँच सात साल के अंदर they have developed a lot, उन्होंने काफ़ी थिएटर एक्टिविटी किया। हमारे एक्टर जो जाते हैं बॉम्बे में जाकर फिल्मों के लिए काम कर रहे हैं, वो भी वहाँ छोटे छोटे स्टूडियो थिएटर में नाटक भी कर रहे हैं, साल भर में ज़रूर दो नाटक कर रहे हैं। तो मुझे लगता है थोड़ा सा ये अति सिनिकल दृष्टिकोण है कि बेचारा एक्टर को हम कहते हैं तू तो ट्रेनिंग लिया थिएटर में, भारत सरकार का पैसा आज के समय पे देखा जाए आठ हज़ार रुपया महीने में मिल रहा है, तो भारत सरकार का पैसा तो ले रहा है थिएटर करने के लिए, थिएटर ट्रेंड होने के लिए, लेकिन उसके बाद उसके पास जगह कहाँ है, कौन उनको एंगेज कर रहा है? एक इंडिया में एक ही रेपर्टरी कंपनी है जो स्तर का है, नेशनल रेपर्टरी कंपनी हमारा। तो that is a very sad situation.
ये बात तो है। और इसमें पूरा कहीं ना कहीं इस पूरी जो एक चिंता है भविष्य के लिए, कलाकार के भविष्य की चिंता अपने आप में रहेगी, बनी रहेगी। थिएटर की अपनी जो एक यात्रा है, हर साल हम 27 मार्च को विश्व रंगमंच दिवस मनाते हैं और थिएटर के का जश्न मनाते हैं, लेकिन हमारा जो हिंदुस्तान का जो थिएटर है जिसमें आधुनिक थिएटर भी शामिल है और पारंपरिक जो लोक मंच है वो भी शामिल है, इन सब की स्थिति आप क्या देखते हो?
देखिए, मैं एक्चुअली जो है ना एक तरह से कहूँगा कि कूप मंडूक हूँ मैं। मैं अपने एक्टिविटी जब ड्रामा स्कूल के अंदर चल रहा है, क्लासरूम में चल रहा है, और बस मैं उसी में रहता हूँ मेरे पास, और फिर अपने घर गृहस्थी संभालना। मैं एक्चुअली उस जगह पर नहीं गया हूँ कभी जहाँ मैं से मैं ओवरऑल इंडिया में क्या हो रहा है और क्या होना चाहिए उसके ऊपर कोई बड़ा सैद्धांतिक वक्तव्य दे सकूँ। फिर भी मुझे लगता है कि जैसे कि मैंने कहा कि हाँ एक डेवलपमेंट दिख रहा था, लेकिन दिल्ली में थिएटर का पूरा पूरा ड्रॉप हो गया, नीचे चला गया। अस्सी के दशक में जिस तरह से बिल्डअप आया था, बहुत सारे ग्रुप एक्टिव थे, उसके बाद वही हुआ। ग्रुप थिएटर में भी काम करने वाला व्यक्ति, ज़रूरी नहीं कि वो एनएसडी में ट्रेंड हो, दो तीन साल काम किया थिएटर में और फिर बॉम्बे भाग गए, वो ग्रुप ग्रुप ही अपने आप में सब ढप हो गए। हर दो तीन साल के बाद मेरे ग्रुप के सब लोग जा चुके होते हैं, तो मैं फिर नए लोग इकट्ठा करूं और एक आ, काम करूं। सो इस तरह से मैं बिल्कुल कि किधर को जा रहा है, क्या होना चाहिए नहीं कह सकता, लेकिन एक इम्पॉर्टेंट बात हम सबको समझना चाहिए।
हमारे इकोनॉमी ने हमको जो मॉडर्न इकोनॉमी जिससे कि पूरी दुनिया का ढर्रा गाइडेड है, उसने हमको एक दूसरी तरह का प्राथमिकता देता जा रहा है। हमारे टाइम का डिस्ट्रीब्यूशन एक अलग तरह से होता जा रहा है। हम बिल्कुल पहले जैसे कि चलो बच्चे बच्चों लेकर थिएटर देखने गए, भारत भवन पहले झील देखा, उसके बाद भारत भवन ने नाटक देखा, फिर वापस आए, उस तरह के करने का टाइम नहीं है। माँ अपने टेलीविज़न सीरियल भी देखेगी, उधर बच्चा होमवर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो मैं कहूँगा कि देखिए ना, कुछ वक्त ऐसे होता है जब radio was the star for public, सबसे आकर्षक माध्यम था रेडियो। उसके बाद थिएटर, प्रोफेशनल थिएटर, जात्रा उड़ीसा की बात मैं अगर करूं तो बंगाल में भी उसी तरह से प्रोसिनियम में रियलिस्टिक थिएटर लेकिन कमर्शियल थिएटर, महाराष्ट्र में, गुजरात में काफ़ी लगातार एक्टिव रहा। उसी के दौरान ही फिर कलात्मक थिएटर भी डेवलप हो रहे हैं, लेकिन बिल्कुल समाज की व्यवस्था हमारा ढलना चेंज हो, हो जाता है। तो धीरे से अब गृहस्थ लोग जो है वो घर में रहने के लिए बाध्य हैं। नाटक जा पाना बहुत कॉस्टली मटेरियल हो गया है, डेली लाइफ का यूज में अब नहीं, टेलीविजन उस काम को कर रहा है। तो अभी हमें समझना चाहिए कि ये ऐसा एक समय है जहां जनता की भी और सरकार की भी दोनों का पैट्रोनेज से ही जाकर थिएटर सर्वाइव कर पाएगा और थिएटर करने वाले भी सर्वाइव कर पाएंगे। वरना ये सिर्फ हम थिएटर करने वालों के कंधे पे छोड़ के हम उसको कहें भाई थिएटर वाले देखो कुछ कर ही नहीं रहे हैं, सब सिनेमा में भाग रहे हैं, तो ये ठीक तो नहीं होगा।
और ये जो एक इस पूरे दौर में आपने जैसे बताया ना कि एक ग्रांट के पीछे संस्थाएं ग्रांट के पीछे पड़ी हुई हैं कि उनको अनुदान मिलता है, बहुत कम लोग सार्थक काम करते हैं इसमें। और दूसरा फिर ये है कि आकलन, इसमें भी फर्क पड़ा है कि हमारे अखबारों में, हमारे समाचार पत्रों में ए श्रेणी का व्यक्ति काम कर रहा है तो भी वही कवरेज है, और सी श्रेणी का व्यक्ति काम कर रहा है तो भी वही कवरेज है। ये सब जो एक बीच में घालमेल हो गया है और आकलन का भी एक संकट है कि आप इतनी मेहनत करके अगर एक कोई play तैयार करते हो, आपके साथ साथ आपका आर्टिस्ट भी उतनी मेहनत करके उस कैरेक्टर में उतरता है, तो उसके अपने स्थायित्व की कुछ स्थितियां नहीं है। ये भी एक चिंताजनक बात है। तो और नई जनरेशन का क्या हाल है, आपको क्या लगता है? इधर
टैलेंटेड हैं ये जो अभी आ रहे हैं ड्रामा स्कूल में, जैसे लोग आ रहे हैं टैलेंटेड हैं, पढ़े लिखे हैं। मैं बीएनए में भी देख रहा हूँ और एमपीएसडी में भी देख रहा हूँ, काफ़ी ब्राइट हैं। जो अब थिएटर में आ रहा है, अब उसको पता है कि वो कहाँ आ रहा है, उसको पता है कि यहाँ पैसे वैसे नहीं है, उसको पता है कि अगर उस, मैं अपने क्रिएटिव डेवलपमेंट चाहता हूँ तो मुझे थिएटर करते रहना होगा।
लेकिन ऐसा कोई डेडिकेशन नहीं है उनके ऊपर कि हम थिएटर के लिए अपने जान दे देंगे, स्ट्रगल कर लेंगे। तो obviously most of them are now wanting to get into मतलब सर्वाइव कर सकें और एक्सपोजर भी मिल सके। थिएटर करेंगे आप साल भर में भोपाल में एक ग्रुप में आपने थिएटर किया, ज़्यादा से ज़्यादा चार शो कर देंगे, उसके बाद ख़त्म, शो कंटिन्यू नहीं हो पा रहा है। तो एक्सपोजर कहाँ है उनका? एक्टर तो उसी से बनता है जितना वो लोगों के सामने आ जाता है, जितने जितने बार। तो इसलिए मेरे ख्याल में ये जो माध्यम है, वेब सीरीज हुआ, टेलीविज़न हुए, ये माध्यम तो वेलकम माध्यम है कि एक्टर को ज़िंदा तो रहने दे रहा है, उसकी कलाकारिता भी तो ज़िंदा रह पा रहा है। तो इसलिए ये तो एक तो इसलिए आने वाला जनरेशन जो है, लेकिन ये लोग इतना क्लियर हैं कि बीच में अपने समय निकाल के थिएटर कर ही रहे हैं। जितना मैंने देखा है, जो एन के बाद बच्चे, बी के बच्चे वहाँ बॉम्बे में जाकर बैठे हुए हैं, तो वो लोग बाकायदा हर दो महीने में एक एक नाटक प्रस्तुत करते जा रहे हैं।
आपको क्या लगता है अब नई पीढ़ी के बच्चे जो थिएटर कर रहे हैं वो कुछ, कुछ सार्थक प्रश्न कर पाते हैं? उनकी जिज्ञासाएँ, उनका अपना कुछ।
अब कहाँ कहाँ कर रहे हैं, मैं ये डिपेंड कर रहा हूँ ना, कहाँ कर रहे हैं, कौन कर रहा है। जो नए जनरेशन बाहर निकल रहे हैं वो डिपेंड करता है कि एक्चुअली कहाँ कर रहे हैं। तो कितना सार्थक है ये मैं नहीं कह पाऊंगा, लेकिन कर रहे हैं ये महत्वपूर्ण है कि कुछ कर रहे हैं, काम जारी है, लोग नाट, नाटक देख रहे हैं। लेकिन ये कहूँ कि शैलीगत ढंग से ये लोग ख़राब हो गए हैं या नष्ट हो गए हैं, ऑडियंस इनसे दूर भाग रही है, ऐसा भी कुछ बीच में हुआ है। हाँ, ऐसा कुछ संरचना एक्सपेरिमेंटल होने के नाम पर कई जगह पर किया गया लोगों ने कि आग पानी धुआं <laughs> अपने ऊपर एक्टर जो है डाल लेना, इस तरह के सिर्फ अचंभित कर देने वाले काम को करके थिएटर का डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा, जनता इससे भाग जाएगी। जैसे सेवेंटीज़ एटीज़ में उड़ीसा में तो कम से कम यही हुआ, सारे ऑफिसर्स लोग मिलकर जो है ना एब्सर्ड थिएटर करने लग गए, जनता भाग गई, यात्रा देखने लगी, सिनेमा देखने लगे। तो इस तरह से कम से कम जितने जिस शहर में थिएटर हो पाता था, ये वो ज़माना नहीं हम हासिल कर पाएंगे जहां महीने भर में आपके शहर में कम से कम बीस दिन नाटक हो रहा है और जनता आ रही है देखने। ये संभव नहीं है। हिंदी बेल्ट में तो कम से कम अभी तक ये संभव नहीं है। महाराष्ट्र में होता है, that is the only state जहां लोग पैसा देकर नाटक देखते हैं, दो सौ ढाई सौ रुपये पाँच सौ रुपये तक का टिकट देकर देखते हैं। उनके कल्चर में है, उनके डेली लाइफ के सिस्टम में है। बंगाल में तो अब पैसा देकर भी देना देखना नहीं चाह रहे हैं, जहां पहले कमर्शियल थिएटर भी था और पेड थिएटर होता था। तो इस तरह से चीज़ें थोड़ी सी विसंगतिपूर्ण भरा तो है ही, लेकिन मैं इसको निराशाजनक नहीं मानूंगा, क्योंकि फिर कोई ना कोई यंगर जनरेशन में से आएगा, हमारे लोगों की तरह और एक कंस्ट्रक्टिव ढंग से चीज़ों को दर्शक को फिर बांध पाएगा, फिर जोड़ पाएगा अपने साथ।
जिस तरह से सीनिक डिज़ाइन में आप वर्क कर रहे हैं, आपको और अपने समकालीन या नए लोगों में किसी का काम प्रभावित करता है या किसी के कुछ किसी दृष्टि से को आप सराहते हैं?
नहीं बस मैं अभिलाष पिल्लई।
हाँ हाँ।
हाँ मैं नेक्स्ट जनरेशन में से सबसे टैलेंटेड जहाँ डिज़ाइन और direction दोनों को एक जगह से। अभी तक भी आपके सवाल में मुझे एक चीज़ लग रहा है, जैसे डिज़ाइन एक अलग अच्छा तो अलग डिपार्टमेंट का काम है, ये अलग डिपार्टमेंट का काम है। थिएटर में ऐसा है नहीं, प्रशासन में है कि हम डिपार्टमेंट, मेरा ये डिपार्टमेंट है, तेरा ये डिपार्टमेंट है।
हम्म,
यहाँ सब ऑर्गेनिकली एक दूसरे के साथ मिल जाते हैं।
हाँ।
तो इसलिए ये सिर्फ एक डिज़ाइनर के इमरजेंस को नहीं देखना है कि कौन है जो डिज़ाइन में आगे बढ़ा है।
हाँ।
Royston Abel designer and director, Abhilash Pillai designer and director, दोनों एक्चुअली केरला के हैं, दोनों एनएसडी के पास आउट हैं और दोनों इस समय कंट्री के नेक्स्ट जनरेशन अगर हम उम्मीद करेंगे तो ये दोनों में ही है।
hmm, मुझे जैसे उनकी याद है खालिद चौधरी की, जो कलकत्ता के थे, अब नहीं है जीवित। उनको यहाँ कालिदास अवार्ड मिला था, तो वो एक उनका एक play आया था जिसमें उषा गांगुली ने काम किया था। तो ऐसे एक दो लोगों को जिस तरह से मैं जानता हूँ तो मुझे लगा कि ये आर्ट direction के रूप में ये सब कहीं ना कहीं बौद्धिक रूप से, चूँकि निर्देशक की भी अब एक अपनी एक अलग दृष्टि है काम करने की, तो कन्विंस होना अच्छी बात है आपस में, कहीं ना कहीं एक डिवाइस निकाल के आप कहीं ना कहीं एक रास्ते पे चलना तय करते हो। लेकिन निश्चित रूप से जो दो चार महत्वपूर्ण आयाम है जिसके साथ मिलकर ही नाटक या सिनेमा भी पूर्ण होता है, तो उनमें कहीं कहीं ये एक, एक स्थितियाँ बन गई कि सबकी पहचान बन गई स्वतंत्र रूप से। तो अलग बा, बाकायदा वो आप जो कह रहे हो कि आपस में मिल जाते हैं, वो तो निश्चित रूप से जैसे सिनेमा भी है कि वो एक पूरा का पूरा गाना है, वो उसको कोरियोग्राफर कोरियोग्राफ कर देता है निर्देशक के चाहने पर, पर वो अपनी मर्जी से नहीं करता होगा, डिस्कस करते होंगे आपस में कि हमको इस तरह का गाना चाहिए, या फाइट सीक्वेंस है मान लीजिए, तो उसके लिए एक आदमी है जो उसको जानकार है, गुणी है, वो अपने उस तरह से उसको संयोजित करता होगा, तो वो भी डायरेक्टर बताता होगा कि भाई ये इस तरह से मैं सोचता हूँ चीज़ों को।
हाँ हाँ।
तो ये सब चीज़ें हैं, लेकिन अंत में एक एक जो एक जो काम हो रहा होता है, एक फिल्म बन रही होती है, एक नाटक बन रहा होता है, उसको ही वो लोग रीच करने का काम करते हैं। तो अंत में जब सामने आएगा तो सामूहिक वर्क ही कहलाएगा। लेकिन ये भी अच्छा है ना कि इतने सारी विविधताओं में काम करने में आपने अपना एक जीवन लगाया, आपको लगा कि नहीं मुझे इतने ही हिस्से को बहुत रिच करना है और एक पहचान बन गई। आप दरअसल स्क्रिप्ट का अध्ययन करते हैं, निश्चित रूप से करते हैं, कोई भी नया नाटक जब आप अपने हाथ में लेते होंगे तो उसमें फिर आप जिस तरह से विजुलाइज करते हैं, क्योंकि स्टेज क्राफ्ट है पूरा, सीन की बात है तो जिस तरह से आप दृश्य विजुलाइज करते होंगे कहीं ना कहीं वो डिस्कशन में आता होगा निर्देशक के साथ। इस वजह से मैंने वो बात की। और जो कुछ आपने उससे अपने अपने अनुभव में जो पहले देखा है विश्व विश्व का रंगमंच या हिंदुस्तान का रंगमंच जो किताबें आपने जैसा कि आपने कहा कि बहुत सारी किताबें किताबें भी <clears throat> इन विषयों पर अलग अलग हमारे दुनिया के राइटरों ने या देश के राइटरों ने लिखी होंगी।
जी।
या इवन जैसे अब आज मैं आपसे बात कर रहा हूँ आपके आपसे बातचीत करके जो आपके द्वारा चार महत्वपूर्ण बातें निकल के आती हैं कहीं ना कहीं वो किसी सुनने वाले के लिए प्रेरणा हो सकती है।
जी यस।
ये ये सब चीज़ें हैं असल में इस संवाद के पीछे। तो वो जानने की जिज्ञासा बनी रही। <clears throat> इधर आपने दो फ़िल्में भी डायरेक्ट की।
नहीं नहीं ये भी विकीपीडिया में लिखा हुआ है।
ये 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 भी फाल्स है। नहीं दरअसल ये आ, मैं आपकी बता
मैंने कोई फ़िल्म डायरेक्ट नहीं की है। मैंने
ये संगीत नाटक एकेडमी ने अपने प्रोफ़ाइल में आपके प्रोफ़ाइल में लिखा है।
उन्होंने भी कहीं से ऐसे विकीपीडिया से कहीं से खींच के निकाला होगा। सब गलत गलत मैंने कभी डाला ही नहीं है अपना कुछ भी।
अच्छा वो उन्होंने लिखा कि दो फ़िल्में आपने डायरेक्ट की।
नहीं नहीं।
बाकी ये सब तो लिखा कि हबीब साहब के साथ आपने काम किया इब्राहिम अलकाजी के साथ काम किया तो वो सब तो सही है ये कहीं कहीं कुछ लेकिन आ, MaryKom जैसे आपने किया ना।
हाँ। उसमें देखिए बेसिकली क्या है मेरे निर्देशक के काम जो मैंने किया है जो सबसे बड़ा काम एक्चुअली मैंने वो किया है। ये जो आप लोग ठप्पा देने के लिए बैठे बैठ जाते हैं एकेडमी वाले मैं डिक्लेम करता हूँ क्योंकि मैं कभी ये नहीं चाह कि मैं एकेडमी को लौटा दूँ क्योंकि एज ए डिज़ाइनर जो मैंने काम किया वो डिज़ाइनर का अवार्ड मुझे मिलना चाहिए था मुझे मिला।
हम्म
लेकिन जो मैंने निर्देशक में इंडियन ट्रेडिशनल फॉर्मेट को लेते हुए फ्यूचरिस्ट काम जो किया इसके प्रति एक्सेप्टेंस अभी तक जो है जो थोड़े से बूढ़े हो गए हैं उन लोगों को अभी इस चीज़ के भान नहीं है कि मैंने एक्चुअली निर्देशक के काम में पिछले 20-22 साल से जो डेवलपमेंट 22 साल नहीं बल्कि 25 साल से जो डेवलपमेंटल काम किया मैंने ये शायद अभी कंट्री में बहुत कम लोग कर रहे हैं तो उसमें मैं सिर्फ़ दो तीन जनों को पूरे कंट्री भर में से रॉयस्टन एबल और अभिलाष पिल्लई इन दोनों को ही मैं देख पाता हूँ कि उसी तरह के एक अंतर्राष्ट्रीय और फिर भी अपने देश के ज़मीन से निकली हुई चीज़ों के प्रति एक दृष्टिकोण रहे।
हम्म हम्म
बाकी सिर्फ़ ये अगर सोचते हैं कि एक डिज़ाइनर जो है वो कुछ और तरह से सोचता होगा, एक डायरेक्टर जो है वो कुछ और तरह से सोचता होगा, ये गलत फहमी है। सारे लोग मिलकर वही एक नाटक को ही देख रहे हैं।
हम्म,
डायरेक्टर अगर ठीक से समझदारी कमी है तो वो खामखा अपना तड़ी या अधिकार दिखाने की कोशिश करे तो ऐसा एक निर्देशक के साथ मेरा पाला पड़ा।
हाँ।
तो मेरे सीनियर थे वो इसलिए मैं थोड़ी सी जैसे बड़े भाई के साथ शैतानी कर सकते हैं ऐसे वाले मूड में आया। उन्होंने आकर देखा, किसी एक स्टूपिड आदमी ने जाकर कहा कि ये सीढ़ियाँ इतने ऊंचे ऊंचे लग रहे हैं, एक्टर तो गिर जाएगा।
हाँ।
मैंने उसको कहा कि नहीं, ये सब नौ इंच की सीढ़ियाँ हैं और नहीं नौ इंच हल्का हिसाब तो इससे कम रखते थे। मैं कहा तू हट यार यहाँ से। तो उससे जाकर जाकर एक्टरों को शिकायत कर दिया ऊपर रविंद्र भवन में रिहर्सल हो रही है।
हाँ। हाँ।
वहाँ से वो आए, डायरेक्टर साहब आए साथ में, रामगोपाल बजाज जी जो कि रेपर्टरी चीफ थे उस वक्त, उनको भी साथ में ले आए। दोनों बैठे। रामगोपाल बजाज जी मुझे कहा कि भाई तू ये सीढ़ी जो है ना बहुत हाई है, इनको थोड़ा छोटा कर दो, डायरेक्टर साहब ये चाह रहे हैं। तो मैंने देखा कि मैं जो हाइट चढ़ाव दिख रहा है वो दिखाया गया एक्चुअली ज़्यादा हाइट नहीं है, क्योंकि पूरा नैरो एरिया में मैंने उसको रखा हुआ है। मैंने सोचा कि ये सब चीज़ें मैं एक्सप्लेन नहीं करूँगा। तो मैंने कहा कि ठीक है, आप <clears throat> मुझे शाम को दो घंटा एक्स्ट्रा दे दीजिए कारपेंटर्स, मैं इसको ठीक कर देता हूँ। तो आया, मैंने कहा कि ये जो चार फीट चौड़ा था इसको आप छः फीट कर दो, और उसके पीछे जो प्लेटफॉर्म है जो छः फीट था उसको नौ फीट करो।
हम्म।
तो इस तरह से करके मैंने उसको चौड़ा कर दिया। अगले दिन वो आए, करे थैंक गॉड कि तुमने कम से कम हमारी बात सुनी, हमें तो लगा था कि ये मानेगा ही नहीं, सीढ़ी वही रखेगा जो रखा है। उधर कारपेंटर लोग हंस रहे हैं। तो इधर कारण जी का एक अगाध विश्वास था कि रॉबिन कर रहा है तो सोल्यूशन देगा वो। तो स्कंदगुप्त में तो ये सीन किधर करेंगे, तो वहाँ हो रहा है तो लाइट उधर जाएगा। मैं कहा नहीं, वहाँ हो रहा है तो ज़्यादातर लाइट वहाँ है, लेकिन यहाँ कोई सिपाही भी खड़ा है, तो पूरे स्टेज को हरदम यूज़ करें। तो ये बात सुनते थे वो।
हम्म
ये जो सीनियर जिनके बारे में मैंने कहा, इस तरह के व्यक्तियों को सुनाया नहीं जा सकता, समझाया नहीं जा सकता। वो सब रेपर्टरी कंपनी में ये play हो रहा था तब रॉबिन आई वांट सौंदर्य, ये इस तरह के एब्स्ट्रैक्ट सेंस कहने से डिजाइनर क्या सोचेगा। मैं सिर्फ सिर्फ समझ गया कि वो स्वर्ग का सीन था इंद्र का, और एक तरफ पुरुरवा का जंगली एरिया, तो जंगली एरिया के लिए सीढ़ी मैंने थोड़ा सा ऊंचा रखा हुआ था।
हम्म हम्म
तो ऐसे लोगों के साथ फिर मैं आगे कभी काम नहीं करूंगा, ये तय किया। लेकिन उसमें मैंने खूब चीटिंग की,
हाँ हाँ। हाँ वो आप आप अंततः तो वो वही रहा जो आपने चाहा लेकिन उनकी समझ
तो इससे एक्टरों को भी फायदा हुआ, उससे मैं भी अपना काम, क्योंकि बैलेंस करना है मुझे, एक तरफ का सेट आ रहा है, इधर मैं ऐसे कर दूंगा, छोटे छोटे कर दूंगा, उधर का पूरा एक लंबा रैंप, आप डायरेक्टर ने कहा कि मुझे एक लंबा रैंप चाहिए जिसमें उर्वशी वहाँ से आएगी। तो मेरे हिसाब से डायरेक्टर का ये डिमांड अननेसेसरी था। सिर्फ दो बार वो आती है पूरे play में, उसके लिए मैं पूरा एक रैंप लगातार खड़ा करके रखूं और वो जाकर एंड होगा सत्ताईस फीट पे। तो इस तरह से अल्टीमेटली मैंने क्या किया, बाई एट्टी एट एट्टी नाइन मैंने दूसरे डायरेक्टरों के साथ डिज़ाइन करना बंद कर दिया, एक्सेप्ट बी वी कारंत, राम गोपाल बजाज, जिनके साथ आप एक लेन देन चल सकता है। ऐसा नहीं कि मैं एक बैक स्टेज काम कर रहा हूँ, तो उतना ही महत्वपूर्ण काम है जितना कि निर्देशन का काम है, क्योंकि डिज़ाइनर का जो है वो ब्लॉकिंग को कंडीशन कर रहा है, डिज़ाइनर ब्लॉकिंग के लिए फैसिलिटी दे रहा है, या आप अगर सर्कल में घूमना चाह रहे हैं तो उसके लिए भी फैसिलिटी क्रिएट कर रहा है कि किन्नी और अशोक आधे अधूरे में मारपीट जब लगेंगे तो क्या अरेंजमेंट हो कि जिससे कि वो दौड़ के घूम भी जा सकें, एक सर्कल भी उनको मिले। तो इस तरह से play के अंदरूनी तत्वों को मौका देने के लिए, प्लस play के अंदर जो कार्य व्यवहार, सिंपल कार्य व्यवहार, फिजिकल कार्य व्यवहार होगा उसके लिए भी।
हम्म।
तो इट्स ए स्पेस की पोइट्री। तो बहुत कम निर्देशकों को स्पेस के बारे में इस तरह का डिटेलिंग का भान है। तो तभी मैंने सिर्फ सारा काम छोड़ के दिया, मैं खुद ही अपने play में इन सब चीज़ों को अप्लाई करता रहा, नाटक डिज़ाइन भी, कॉस्ट्यूम।
हम्म। आपका अपना ग्रुप भी लगभग पच्चीस साल से रन कर रहा है।
बीच बीच में ग्रुप ख़त्म हो जाता है, दूसरा ग्रुप शुरू होता है, नाम भी दूसरा हो जाता है, रजिस्ट्रेशन दूसरा होता है। लेकिन हाँ, मैं बल्कि I would say कि ज़्यादा चालीस साल से मैं एक तरह से एमेच्योर थिएटर ग्रुप का ग्रुप एक्टिविटी जिसको कहूँगा मैं, लगातार मैं करता रहा।
हम्म
हाँ, बीच में 2002 के बाद से 10 साल 15 साल मैंने बिल्कुल बंद कर दिया, क्योंकि ड्रामा स्कूल में खूब ज़्यादा इन्वॉल्व रहा और एक्सटेंशन प्रोग्राम में भी जाकर देश के अलग अलग कोने में वर्कशॉप करना, उसके लिए सिलेबस तैयार करना, खुद थोड़े दिन पढ़ाना, बाकियों को, हर टीचर को किसके बाद कौन जाएगा, इस तरह का एक टीचिंग शेड्यूल वर्कआउट करना, ये सब मेरा काम रहा।
हम्म। और अभी वर्तमान में है वो ग्रुप या नहीं है इस समय?
अभी किया था ना मैंने, हाँ है, ऑन पेपर है, लेकिन वो सब लोग जा चुके हैं।
हाँ।
ओलंपियाड जब हुआ था तब मैंने अपने ग्रुप से आधे अधूरे किया था, डायरेक्ट किया था।
थिएटर हाँ अच्छा अच्छा।
तो एक चीज़ मैं करता हूँ, जब मैं play डायरेक्ट कर रहा होता हूँ, मैं उसमें खुद एक्टिंग नहीं करता।
जो भोपाल भी आया था? भोपाल भी आया था वो?
नहीं, मेरा वाला आधे अधूरे भोपाल नहीं आया।
अच्छा अच्छा।
तो वो वहीं एक ही शो हुआ, उसके बाद हाँ, उसके बाद फेस्टिवल में एक ही शो हुआ, उसके बाद जो है actors सब बॉम्बे बॉम्बे कोई चले गए, मेन एक्टर, बाकी लोग भी तीन जो ने सब बिजी हो गए।
दिल्ली में। हम्म
तो इसलिए मैं भी बिजी रहा। मैं उस तरह का उस काम को चलाते रहना जो है ना, एक
हाँ।
एक क्या कहूँगा मैं, तपस्या है। अपने ग्रुप के एक्टिविटी को चलाए रखना एक बोझ है।
हम्म
फाइनेंशियल बोझ भी है, आपका चारित्रिक बोझ भी है, आपका चरित्र स्खलन हो सकता है, कहीं से ग्रांट मिला तो आप उसमें से पैसे खाना शुरू कर देंगे।
फाइनेंशियल अच्छा। हम्म,
तो मैंने इसलिए कभी ग्रांट व्रांट लेकर काम नहीं किया अपने ग्रुप में। जब भी किया हम आपस में कंट्रीब्यूट करो और मैं तुम लोग जितना कंट्रीब्यूट करोगे मैं उससे ज़्यादा दूंगा। तो इस तरह से करके साल भर में दो प्रोडक्शन कम से कम हम करते थे। बट वही कह रहा हूँ, 2003-4 से मैं ड्रामा स्कूल में ज़्यादा बिजी रहा, तो फिर मैंने अपने ग्रुप एक्टिविटी एक तरह से बंद है।
ये बात आप कितनी सच बोल रहे हो, मतलब इतना सच कौन बोलता होगा जो आपने <laughs> चारित्रिक बात की, क्योंकि सभी लोग लिप्त, 99% लोग होंगे लिप्त इस कार्य में, मैं नहीं कहता, लेकिन इसको स्वीकारना और इससे बचना, तो आप बचे हुए हैं, ये एक बड़ी बात है।
मैं जी जी
फिर भी कुछ हाँ जी जी,
जाने भी दो यारों नाम की जो फिल्म है, मैंने, मैंने उसका आर्ट direction किया है।
अच्छा जी जी
उसके बाद खामोश करके एक फिल्म विधु विनोद चोपड़ा ने डायरेक्ट किया था, मैंने भी उसका आर्ट direction किया। इन दोनों फिल्मों में आर्ट direction करने के बाद मुझे रियलाइज़ हुआ कि जो आर्ट डायरेक्टर है वो इधर प्रोडक्शन वालों से पैसा खाएगा, उधर कमीशन खाएगा जिनसे वो फर्नीचर वगैरह सब हायर करके ला रहा है।
हाँ, जितना कुछ उसका हाँ।
तो मैंने रियलाइज़ किया कि मैं तब तक अपने ड्राइंग के प्रति बड़ा ये था, मोह था कि मेरा हाथ खराब ना हो जाए। तो सच में मैंने उस दिन उस दौरान तय किया और वाइफ को आकर कहा कि मुझे आर्ट direction करना नहीं है, मेरा हाथ खराब हो जाएगा, मैं करप्ट हो जाऊंगा, पैसा मिल रहा है तो कौन नहीं लेगा। तो इसलिए जंगल में भाग के अपने आप को बचा सकते हैं, लेकिन बाजार में खड़े होकर अपने लोभ को रोक पाना मुश्किल है। ये है।
बहुत बहुत बड़ी बात, सचमुच। जाने भी दो यारो, वो सतीश कौशिक जी से हमारा बहुत अपनापा है, बहुत ज़्यादा।
अच्छा।
तो उस उनके साथ इस फिल्म को लेके अभी कोई नया play आपके ध्यान में है, कुछ करने का इरादा?
मैं एक्चुअली जब थोड़ी देर पहले भी बोला था कि रिटायरमेंट के बाद मैं मेरे अंदर का वो डायरेक्टर कम रह गया, टीचर भी कम रह गया। सिर्फ ड्रामा स्कूल में जाता हूँ तो आदतन डायरेक्ट करता हूँ, वरना बेसिकली एक नए छात्र की तरह आ, मैं अभिनय के ऊपर सीख रहा हूँ कि मेरे से मिस्टेक ना हो।
हम्म।
जो सुनेंगे कि ये ड्रामा स्कूल का प्रोफेसर है, अच्छा ये यार एक लाइन ठीक से नहीं हो रहा है, इनके कहाँ से आ गए, तो ऐसे एक ड्रामा स्कूल के प्रति धब्बा ना लगे। तो इसलिए मैं सतर्क होने के चक्कर में मेरा सबसे ज़्यादा गवेषणा इस वक्त एक्टिंग ट्रेनिंग के ऊपर है, और खुद को भी ट्रेन कर रहा हूँ और दूसरों को ट्रेन करने के लिए भी। दोबारा पिछले दो साल से आ, मैं एक्टिंग ट्रेनिंग के बुक्स को फिर तीन बार चार बार इस दौरान पढ़ रहा हूँ, उसका सिंप्लीफिकेशन को ढूंढ रहा हूँ। तो इसलिए अभी मेरे दिमाग में play था नहीं। जैसे कि यहाँ मैं भोपाल आऊँगा और play करूँगा तो मैं नॉर्मली कोई play छः महीने पहले तय करता हूँ। तो इन्होंने थोड़ा सा टेंटेटिव बातें बताई कि बारह पंद्रह स्टूडेंट है, ज़्यादा नहीं है। तो मैंने उसी हिसाब से ये play चुना था। देखा कि आकर यहाँ तो छब्बीस स्टूडेंट है तेईस चौबीस स्टूडेंट है। तो फिर बोझ काफ़ी पड़ गया मेरे ऊपर और कम समय था। लेकिन हाँ, ड्रामा स्कूल के लिए माइंड में दो नाटक हैं और मुश्किल क्या है कि भारतीय नाटक जो अच्छे हैं वो हो चुके हैं। ड्रामा स्कूल में मोस्टली क्या किया जाता है कि आप नाटक कौन सा चुनेंगे ना, हमारे सिलेबस के हिसाब से जो है उसमें से कोई चुन लीजिए। इंडियन रियलिस्टिक नाटक, वेस्टर्न रियलिस्टिक नाटक, Indian historical play, western historical play, इस तरह के कुछ कुछ कैटेगरी हैं। ग्रीक या रोमन पीरियड का play, एलिजाबेथन पीरियड का play, जयशंकर प्रसाद के play, इस तरह का हमारा कोर्स में जो होता है उसी तरह से चुनना होता है। तो हाँ, मैं नॉर्मली साल भर पहले, छः महीने पहले कोई play को लेकर अपना दिमाग में गूंथता हूँ, तब जाकर वो मैं उसके ऊपर काम शुरू करता हूँ। बट अभी बिल्कुल टू बी ऑनेस्ट, इस दौरान मैं अभिनय के लिए इतना समय अपना ओपन रख रहा हूँ कि मैं निर्देशक के काम के लिए अपना कुछ प्लान नहीं किया है, एक्सेप्ट दो नाटक मेरे दिमाग में हैं जो ड्रामा स्कूल में करूँगा छात्रों के लिए। तो उसका चुनाव का कारण भी यही है कि छात्रों को एक्टिंग ट्रेनिंग का मौका मिले, जिसमें
और ये जो फ़िल्मों में काम करने के मौके हैं, ये सब आपके मुझे लगता है स्टूडेंट और आपके जानने वाले जो आपकी क्रिएटिविटी को उस तरह से जानने वाले हैं, उनके ऑफ़र
ये ये नहीं, एक्चुअली देखिए इंटरेस्टिंग बात है कि मैंने मेरा सबसे पहला काम फिल्मों में अपीयरेंस जो है वो 84 में मणि कौल साहब जो हैं, जो बहुत एक्सपेरिमेंटल डायरेक्टर हैं, अब दिवंगत हो गए हैं अभी दो साल पहले, उनकी एक फिल्म थी माटी मानस, उसमें मैंने सबसे पहले अभिनय किया।
हाँ। हाँ नहीं नहीं माटी मानस।
उसके बाद मैं अपना एक्सपेरिमेंट और डिज़ाइन थिएटर direction कर रहा हूँ ड्रामा स्कूल में। 91 में पूना इंस्टीट्यूट से पास आउट एक उड़िया डायरेक्टर, उन्होंने एक play किया, एक फिल्म बनाई, उड़िया फिल्म 92 में। तो उन्होंने मुझे उसमें मुझे ऐसे ही बाई चांस मुलाकात हुई, सर वो एक्टर जो करने वाला था उसका पार्टी एस यू सी आई का मेंबर था वो, उन्होंने मना कर दिया कि नहीं तू नहीं एक्टिंग करेगा तो आप कर लो। तो it was like by chance coming to me. फिर 93 में एक थी गुंजा करके एक फिल्म, हिंदी फिल्म, जिसमें कि सुहासिनी मुले, नंदिता दास, अशोक बांठिया ऐसे लोग हैं। तो वो डायरेक्टर ने मुझे चाय के मंडी हाउस में चाय के दुकान पे देखा, वो किसी और को ढूंढ रहे थे, एक उड़िया एक्टर था चक्रधर जैना, उसको ढूंढ रहे थे। तो उस वो उसका कोई फ़ोन नंबर भी नहीं मिला। तो वो मुझे देखा, फिर थोड़ी देर में अपने असिस्टेंट को कहा चलो उस, उस सर से बात करते हैं।
हम्म,
So it was like by by chance मेरे पास आया।
हाँ।
तो इसी तरह से कुछ कुछ चांस होते रहा। 2005 में भी मैंने कुछ काम किया जो एक विदेशी प्रोडक्शन हाउस की तरफ से था।
हम्म।
2010 में फिर मैंने एक फिल्म की, वो भी इंडिपेंडेंट फिल्म है, मतलब आर्ट फिल्म कहेंगे। ये MaryKom अचानक किसी ने मेरा नाम कहा कि सर आपका चेहरा मैच कर रहा है, उनको एक रियल लाइफ कैरेक्टर चाहिए नॉर्थ ईस्ट का, आपका फोटो दे दूं? मैंने कहा हाँ दे दो। सो मैं गांव में था तो मुझे उन्होंने कहा कि अरे सर आपका चेहरा मैच कर रहा है तो आप ऑडिशन दे दो। दो दिन तक मैं उनको टालता रहा कि मेरे पास कुछ वीडियोज हैं जो मैंने की हुए हैं, वो आप देख लो।
हम्म।
लेकिन फिर दो दिन के बाद उन्होंने इंसिस्ट किया तो मैंने ऑडिशन दिया एंड I was selected. बाकी इस तरह से कभी मैं, ऐसा नहीं कि कोई मेरे जान पहचान लोग मुझे अच्छा कर रहे हैं, लेकिन हाँ डेफिनेटली।
हम्म। नहीं नहीं वैसे नहीं, जान पहचान से मेरा आशय वही जो आप आपका लेवल जानते हुए कि आपसे क्या कराना है।
जी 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 हाँ जी जी जी।
जैसे मैं आपकी वो निजी रूप से वो आइसक्रीम वाली एयरटेल की फ़िल्म बहुत पसंद करता हूँ और उससे ही प्रेरित होकर मैंने एक कहानी भी लिखी,
अरे वाह,
जिसमें यह है कि वो ऐसा ही कोई व्यक्ति जो इस तरह से साइकिल पर आइसक्रीम बेचता है और एक दिन बहुत बड़े पार्लर का मालिक हो जाता है। उसका जो छोटा लड़का है बेरोजगार है, वो चाहता है कि इस पार्लर में वो काम करे, ऐसे करके। वो मैं कहानी आपको मेल कर दूंगा या दूंगा। तो कुछ चीज़ें होती हैं कहीं।
इंटरेस्टिंग है। कुछ कुछ ऐड मैंने और भी एक किए हैं, हार्ट ट्रांसप्लांटेशन का, ये अंगदान।
अच्छा अच्छा।
हाँ, उसमें मुस्लिम कैरेक्टर है जिसका बेटे का हार्ट एक हिंदू लड़के के अंदर है।
आपने मुझे उस समय दो तीन फ़िल्में एयरटेल की भेजी थी, व्हाट्सअप किया था आपने जब मैंने आपसे कहा था, तो वो रखी है मेरे पास दोनों तीनों।
अच्छा अच्छा।
<clears throat> तो फ़िल्मों का भी कोई अभी अनुबंध है आगे?
हाँ, कुछ कुछ चलता जा रहा है। एक इंडिपेंडेंट फिल्म बन रही है, अम, कुछ नक्सल मूवमेंट का जो पतन है उसके ऊपर।
हाँ हाँ। अच्छा अच्छा।
तो अभी जा रहा हूँ यहाँ से सीधा मैं कलकत्ता जा रहा हूँ, और ऐसे कुछ कुछ चीज़ें लाइन में हैं थोड़ा बहुत। फरवरी मार्च में एक और प्रोजेक्ट होने वाला है।
अच्छा।
तो इस तरह से।
तो एक ही अब ये जर्नी अभी अभिनय की लगातार बहुत अच्छा।
जी जी। लॉकडाउन में सारा कुछ बंद हो गया था, लेकिन वरना पिछले छः साल बड़े इंटरेस्टिंग जर्नी रहा मेरा। एक आर्ट फिल्म डायरेक्टर टाइप के व्यक्ति हैं केरला के, उनका नाम है ब्लेसी। उन्होंने वहाँ का एक केरला का एक बेस्ट सेलिंग नॉवेल है
हम्म,
बीस साल पहले लिखे गया लिखा गया था। उसके ऊपर एक फिल्म बनी, जॉर्डन में उसकी शूटिंग हुई। मैं बाकायदा वहाँ गया था और एक रियल लाइफ कैरेक्टर है नक्सल मूवमेंट के दौरान, साउथ इंडियन कैरेक्टर है, और फंक्शन किया उन्होंने कलकत्ता के आसपास जहाँ जहाँ होता था, प्लस झारखंड में ही रहे।
हम्म। रिलीज हो गई वो?
नहीं नहीं, ये वाली जो है होने वाली है जिसको मैं करने जा रहा हूँ।
हाँ। वो नहीं, जो वो केरल वाली आपने बताया था।
हाँ हाँ, केरल वाली वो है the life of a goat, Aadu Jeevitham.
हाँ।
उसमें इंटरेस्टिंग है कि एक हीरो हमारा केरला का जाता है दुबई, वो वहाँ कहीं फंस जाता है।
हम्म।
ऐसा फंसता है कि बिल्कुल as a slave, real life character घटना है ये। उसके उसको बाकायदा गाय बैल भैंस, गाय और बकरे, ऊंट बकरे ये पालने का काम में उसको फंस गया, कहीं नहीं जा सकता। रातों रात एयरपोर्ट से उसको ले गए, उसको लगा कि वो मोटर मैकेनिक है, लेकिन आकर देख रहा है कि इसको तो यहाँ रखा गया, जिसने रखा हुआ है उसके पास बंदूक है और आसपास कोई उसके पास जीप है, इसके पास कुछ नहीं, भाग नहीं सकता, रास्ता किधर है, पूछते पूछते रह जाता है। तो फिर कैसे वो वहाँ से एस्केप करता है, उसकी कहानी।
हम्म। वो रिलीज हो गई?
अभी नहीं, वो आदमी बड़ा बारीक काम करता है।
परफेक्ट का हाँ।
अब
मैं बहुत आभार व्यक्त करता हूँ आदरणीय रोबिन दा का कि वे अपना मुश्किल वक्त निकाल कर यहाँ पर आए और उन्होंने इस संवाद में हिस्सा लिया और कुछ ऐसी बातें अपने अनुभवों के साथ साझा की जिसके जिसको सुनने जानने से न केवल आ, हमारे कला और रंगमंच के जगत का बल्कि जो श्रोता और जिज्ञासु भी हैं उनको भी महत्वपूर्ण बातें अनुभव के लिए, तजुर्बे के लिए, ज्ञान के लिए प्राप्त होंगी। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
Thank you very much. Thank you.